वंदे मातरम। आज हम देखते हैं कीमत रणनीति के बारे में। सबसे पहले अगर हम देखें तो एक फार्मूला है जो हमने दिया था, वो है N equal to I necessity is mother of invention इसमें हम देखते हैं सबसे पहले कि आया क्यों। जिस प्रकार से विभिन्न फर्में हैं, चाहे जो स्थापित फर्में हैं, आने वाली फर्में हैं, तो उनका एक अलग अलग उद्देश्य है। जो नई फर्में हैं वो चाहती हैं कि मार्केट में आके हम इस्टेब्लिश रहें, हम भी इस्टेब्लिश्ड हो जाएँ, तो उसके लिए वो कुछ रणनीति अपनाती है। क्योंकि उसके पास टूल्स क्या है, कोई और टूल्स नहीं है उसके पास कि ज़बरदस्ती कोई खींच के लाए कंज्यूमर को, तो ऐसे तो हो नहीं सकता, क्योंकि उसको प्रॉफिट और रेवेन्यू बढ़ाना है because of they want to establish in market. उनको ये सारी चीज़ें बढ़ानी है, सेल बढ़ाना है जिससे रेवेन्यू बढ़े, प्रॉफिट बढ़े। उनके पास केवल एक ही हथियार है, वो है कीमत। जो विस्थापित फर्में हैं मार्केट में, वो भी चाहती हैं, वो क्या चाहते हैं, अपने मार्केट को एक विस्तार देना चाहते हैं, एक्सपेंशन करना चाहते हैं। कई ब्रांच कि अगर एक ठो गोरखपुर में खुला है, एक ठो देवरिया में खुल जाए, एक ठो दिल्ली खुल जाए, एक ठो मुंबई खुल जाए, एक ठो हैदराबाद, एक ठो कानपुर। तो इसके लिए एक कुछ चीज़ों की आवश्यकता होती है, जैसे कि आपने देख लिया कि रेवेन्यू, प्रॉफिट, तो कई सारे विभिन्न उद्देश्य हैं। मार्केट को कैप्चर, कुछ फर्में मार्केट को कैप्चर करना चाहती है, उसी मार्केट में रह के उसी मार्केट को कैप्चर करना चाहती है पूरी तरीके से कि कोई और ना आए हो। तो विभिन्न उद्देश्य हैं। तो और इन विभिन्न उद्देश्यों के लिए फर्मों के पास केवल एक चीज है, वो है प्राइस, मुख्य रूप से। सो वह सारे विभिन्न जो फर्में हैं वो नई नई अलग अलग तरीके की कीमतें अपनाती हैं। कुछ विभिन्न हैं, हम देखेंगे अभी। और यही कारण है कि हमें कीमत जो रणनीति हमें पढ़ना होगा और पढ़ना चाहिए। आप सबसे पहले देखते हैं कि इसकी कैटेगरीज क्या है। कुछ कैटेगरी हैं, क्योंकि इसके प्रकार तो कई हैं, लेकिन उन प्रकारों को हम कैटेगरीज में सबसे पहले बांटते हैं। सबसे पहला अगर देखें कैटेगरी ये, वो है कॉस्ट ओरिएंटेड प्राइसिंग, ठीक है, लागत आधारित कीमतें हिंदी में इसे बोलते हैं। नंबर बी क्या है, कॉम्पिटिटिव ओरिएंटेड प्राइसिंग। इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ है प्रतिस्पर्धा के लिए कीमत, प्रतिस्पर्धा के आधार पर कीमत, किस प्रकार से प्रतिस्पर्धा करती है, कौन करता है, फर्में एक दूसरे के साथ। उसके अलावा देखते हैं सी, ये है price based upon economic consideration, आर्थिक आधार पे कीमतें। आर्थिक आधार मतलब मुख्य रूप से पैसा, इकोनॉमी, बचत, मुख्य रूप से पैसा। अब देखिए, अब हम तीनों चीजों को देखते हैं, सारी कैटेगरीज को। सबसे पहले आप इसको नोट कर लें या स्क्रीनशॉट ले लें, फिर हम इसको एक एक कैटेगरीज को देखते हैं। सबसे पहले हम ये को, ए को देखते हैं। ये है कॉस्ट ओरिएंटेड प्राइसिंग। ए में बहुत ही नॉर्मल प्राइसिंग है, हमने इसको पढ़ा है। सबसे पहला अगर देखें ए में, सबसे पहला है P equal to M C, इसका मतलब क्या होता है, मार्जिनल प्राइसिंग, मार्जिनल प्राइसिंग। और फिर यहाँ पे दूसरा, इसका मतलब क्या है, P equal to M C. हमने देखा है ना कि जो पूर्ण प्रतिस्पर्धात्मक जो कीमतें हैं या नव प्रतिष्ठित कीमतें हैं, मतलब नव प्रतिष्ठित फर्में जो कीमतें निर्धारित करती हैं वो P equal to M C होता है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि आवंटन कुशल होती है, कि उनको लाभ के साथ साथ क्या मिले, एक एलोकेशन बढ़िया हो, कि जो उन्होंने उत्पादन के साधन है उनमें इसका शेयर्स बढ़िया बढ़िया से आवंटन हो, कुशलतापूर्वक आवंटन हो, कि बढ़िया से जो भूमि है उसको शुद्ध रेंट मिले, जो श्रम है उसको बढ़िया वेजेस मिले, जो कैपिटल है उसको बढ़िया इंटरेस्ट रेट मिले, और जो उद्यमी है एंटरप्रेन्योर उसको लाभ मिले। तो इन सबको एक कुशल आवंटन उनके बीच में, इसीलिए price equal to M C P equal to M C marginal pricing फर्में तय करती हैं। नंबर दूसरा है average cost pricing, average cost या full cost, full cost pricing. इसे हम लॉन्ग रन प्राइसिंग भी बोलते हैं, इसे हम लॉन्ग रन प्राइसिंग भी बोलते हैं। ये क्या होता है एक्चुअली, ये आपने देखा होगा कि हॉल एंड हिच ने दिया था 1939 में, और जब 1939 में ये दिया तो उन्होंने कहा था कि जो फर्में हैं वो क्या करते हैं, वास्तविक फर्में, वो एक शॉर्ट रन एवरेज कास्ट, अर्थात शॉर्ट रन एवरेज कास्ट जिसे हम एसी बोलते हैं, पी इक्वल टू कैसे सेट करती हैं, शॉर्ट रन एवरेज कास्ट अर्थात AC plus NPM. NPM मतलब नॉर्मल प्रॉफिट मार्जिन, इसको वो तय करती हैं फर्में। P equal to AC equal AC plus NPM, NPM मतलब नॉर्मल प्रॉफिट मार्जिन। इसके हिसाब से जो फर्में वो कीमत तय करती हैं आधुनिक फर्में, जो शॉर्ट रन एवरेज कास्ट है उसके साथ साथ एनपीएम जोड़ के, एनपीएम जोड़ के वो प्राइस तय करती हैं।
इसके अलावा जो तीसरा है, सॉरी आप इसको लिख लें, equal to A C plus N P M, ठीक है। तीसरा हम देखते हैं, तीसरा वो है target pricing. Target pricing, target pricing क्या होता है, आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लें, फिर हम आगे देख रहे हैं। टारगेट प्राइसिंग क्या होता है, इसको हम यहाँ पे देख लेते हैं। टारगेट प्राइसिंग, टारगेट प्राइसिंग के लिए इन्होंने दिया है full cost, full cost plus markup, full cost plus markup. अपने मार्कअप का मतलब क्या होता है? मार्कअप मतलब कुछ और, मार्कअप मतलब फुल कास्ट के साथ कुछ और, उसी को हम मार्कअप बोलते हैं। क्योंकि इसका एक फार्मूला होता है, हम आपको नीचे लिख के दिखा देते हैं। मार्कअप इक्वल टू क्या होता है? मार्कअप इक्वल टू होता है इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट अपान अर्निंग। हम देखते हैं कि मार्कअप अपान क्या, मार्कअप इक्वल टू क्या होता है। मार्कअप इक्वल टू होता है अर्निंग अपान इन्वेस्टमेंट, और फिर इसके साथ हम गुणा करते हैं इन्वेस्टमेंट का, और फिर इसके साथ साथ फुल कॉस्ट। बाद में होता क्या है कि इन्वेस्टमेंट से इन्वेस्टमेंट कट जाता है और होता है markup equal to earning upon full cost. ये मार्कअप इक्वल टू होता है। तो क्या इसके साथ है फुल कास्ट और उसके साथ फुल कास्ट के साथ टारगेट प्राइसिंग में फुल कास्ट के साथ साथ मार्कअप होता है। और मार्कअप की जो फार्मूला है वो क्या है, यह है अर्निंग अपान इन्वेस्टमेंट और फिर इन्वेस्टमेंट अपान फुल कास्ट। अब इसका एक स्क्रीनशॉट ले लें, फिर हम इसको आगे देखते हैं। यही तीन कीमतें कास्ट ओरिएंटेड प्राइसिंग में है। अब हम दूसरा अब हम दूसरा देखते हैं, नंबर बी, वो क्या है, competition oriented pricing. Competition oriented pricing में मुख्यतः लगभग दस प्राइस है, दस प्रकार की कीमतें हैं।
देखते हैं हम उसको शुरू से। बी नंबर बी हम ले लेते हैं। नंबर बी इसमें दस तरीके की कीमतें हैं। सबसे है कि इस stay going pricing stay going pricing stay going pricing number पहला है। स्टे गोइंग प्राइसिंग मतलब जो सारी जो नई फर्में हैं या जो बहुत सारी फर्में हैं, विस्थापित फर्में हैं, तो उन्होंने जो कीमत तय किया है, जैसे मान लीजिए उन्होंने कुछ दस रुपया तय कर दिया, तो सारी जो उस रिलेटेड, जैसे मान लीजिए सर्फ है तो घड़ी की कीमत पचास रुपया है, तो उसी कैटेगरी की जितनी सारी सर्फ होंगी उसकी कीमत पचास रुपये ही होगी। That is called stay going pricing. उसके अलावा है last loss leadership pricing, last leadership pricing. It means what? Last leadership pricing का मतलब ये होता है, ये एक बहुत ही डेंजरस प्राइसिंग माना जाता है। सब ये होता क्या है कि ये कुछ एक फर्म दो चीजें बना रही है, जैसे मान लीजिए ब्लेड, ब्लेड भी बना रही है और दूसरा है रेजर जिसमें ब्लेड को लगाया जाता है, तो दोनों बना रही हैं फर्में, लेकिन वो करती क्या है कि बोल देती कि देखिए ब्लेड की कीमत महँगी कर देती है, जैसे दो रुपया था तो पाँच रुपया, और रेजर की कीमत कम कर देती है, जैसे मान लीजिए पंद्रह रुपया था तो दस रुपया। इसे हम लॉस लीडरशिप प्राइसिंग बोलते हैं। इसके अलावा अगर हम इसमें तीसरा देखें, एक होता है price leadership pricing, price leadership pricing. Price leadership pricing मतलब होता है कि जो लीडर फर्म है, हमने इसके पहले देखा था, जो लीडर फर्म है वो क्या होती है, लीडर फर्म चाहे वो कम कास्ट वाली हो सकती है या जिसका लाभ अधिक होता है वो हो सकती है। हमने इसके जो ओलिगोपोली मॉडल हमने देखा था, तो जो लीडर होता, जो लीडर तय करता है कीमत, उसी को सारे लोग फॉलो करते हैं, that is called price leadership pricing. इसके अलावा अगर हम देखें वो है प्राइड, प्राइड एसोसिएशन प्राइसिंग। इसका मतलब क्या है? प्राइड एसोसिएशन प्राइसिंग मतलब ये होता है कि एसोसिएशन मतलब एक आपने देखा हो ग्रुप या समूह किसी को बोलते हैं ना एसोसिएशन, ये एक प्रकार का ग्रुप है। तो ये अल्पाधिकारी फर्में मुख्य रूप से तय करती है। जैसे आपने देखा है कि कार्टेल बनाती हैं, कार्टेल, और कार्टेल एक संघ बनाता है, एक मुख्य रूप से एक संचालन मंडल बनाता है, और उस संघ में जो तय होता है वो सभी को मानना पड़ता है। तो वो जो संघ बनाती है उसी को सारी फर्में उसे लागू करती हैं, उसे लागू करती हैं, वही प्राइस। और उसका मुख्य उद्देश्य ये होता है कि आपस में प्रतिस्पर्धा न हो।
इसके अलावा अगर हम देखें, सबसे पहले आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लें, फिर हम आगे देख रहे हैं। इसके अलावा भी प्राइसिंग है, साइक्लिक प्राइसिंग नंबर पाँच है, साइक्लिक प्राइसिंग, साइक्लिकल प्राइसिंग। इसमें भी दो प्रकार का है, एक होता है सीजनल प्राइसिंग, सीजनल प्राइसिंग और दूसरा है साइक्लिकल, साइक्लिकल, साइक्लिकल प्राइसिंग। तो जो सीजनल प्राइसिंग है ये बदलता रहता है। जैसे मान लीजिए कि अगर शादी का त्यौहार आया तो उस समय जो उस संबंधित वस्तुएँ हैं, जैसे मान लीजिए वो नहीं नोट का वो माला वगैरह आता है तो उसकी कीमत बढ़ जाती है, उसके अलावा कोई नहीं पूछता उसको, तो उसकी कीमत कम होती है। तो सीजन में ये सारी चीज़ें बदलती रहती हैं, जैसे विशेष सीजन में, और उसकी इसे हम सीजनल प्राइसिंग बोलते हैं। उसके अलावा होता है साइक्लिकल प्राइसिंग, ये फ्लक्चुएशन होता है। फ्लक्चुएशन का मतलब क्या है? फ्लक्चुएशन का मतलब ये है कि जैसे कि जब ट्रेड, आपने देखा हो ना, व्यापार चक्र, ट्रेड साइकिल जब ऊपर, जैसे मान लीजिए प्रति ये बूम की स्थिति है ट्रेड साइकिल में, होता है ना बूम एंड रिसेशन, तो जब बूम की स्थिति है तो पैसा लोगों के पास बहुत ज़्यादा है, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो सब लोग खरीद सकते हैं, सक्षम है, तो ये जो कंपनियां हैं वो क्या करती हैं, प्राइस ज़्यादा सेट करती हैं दूसरे अनुसार। और अगर रिसेशन का टाइम है तो जो फर्में हैं वो लो प्राइस तय करती हैं, that is called cyclical pricing. इसके अलावा हम प्राइसिंग देखते हैं, वो है लिमिट प्राइसिंग। लिमिट प्राइसिंग इसको हमने देखा है। लिमिट प्राइसिंग मुख्यतः ओलिगोपोली फर्म करती है और ओलिगोपोली आपस में मिलके ये कीमत तय करती है। जैसे एक कोलिजिव ओलिगो, इसे हम कोलिजिव ओलिगोपोली बोलते हैं, तो वो फर्में लिमिट प्राइसिंग तय करती है। अब हम देखते हैं नंबर सात, ये है stay out pricing. Stay out pricing इसमें होता क्या है कि जो फर्में हैं वो अभी नई, जो नई फर्में हैं वो जब प्रवेश करती हैं तो अभी वो तय नहीं कर पाती कि हम कितना कीमत तय करें, क्योंकि उनको कंज्यूमर को अपनी तरफ खींचना होता है, इसीलिए वो एक वेरी वैसे ही इवेंचुअली प्राइस तय करती हैं और बाद में लॉन्ग रन कीमत तय करती हैं, जैसे कि अब जो स्थिर रहे उसको बाद में तय करती हैं, उसी को हम स्टे आउट प्राइसिंग बोलते हैं। ठीक है, उसके अलावा अगर हम देखें नंबर आठ तो वो होता है पेनिट्रेटिंग प्राइसिंग।
इसमें होता क्या है कि जो फर्में हैं वो जानबूझ के करती हैं, पेनिट्रेट करती हैं, प्राइस को जानबूझ के कम रखती हैं ताकि जो उसके विरोधी हैं वो बाहर निकल जाएं और वो अपना स्थापित, अपना अधिकार स्थापित कर ले पूरे बाजार में, अपने ही सब बेचे। और ये मुख्य रूप से वह फर्म करती है जो डाइवर्सिफाइड हो, अर्थात उसके जिसके कई प्रोडक्ट हो, ठीक है। उसके अलावा अगर हम देखें नंबर नौ, ये होता है स्क्रीमिंग प्राइसिंग। स्क्रीमिंग प्राइसिंग क्या होता है? जब फर्में विभिन्न उपभोक्ताओं के मार्केट में कई प्रकार के उपभोक्ता होते हैं, सब सबसे अमीर वर्ग होता है जिसके पास पैसा जाता है ज़्यादा होता है, वो क्वालिटी को देखता है, क्वालिटी ओरिएंटेड होता है वो। और लेकिन जो सबसे जिसके पास इनकम कम है वो क्वांटिटी ओरिएंटेड होता है, उसको क्वांटिटी चाहिए, ठीक है। तो वो ये सबके लिए वो प्राइस देख के विभिन्न चरणों में तय करती है। जैसे मान लीजिए फर्स्ट चरण अगर देख लें तो इसमें जो सबसे अमीर वर्ग है उसके लिए तय करती है प्राइस, और जो सेकंड चरण है इसमें मिडिल क्लास के लिए तय करती है प्राइस सामानों के लिए। नंबर थ्री ये लो, जो लो इनकम ग्रुप है उसके लिए तय करती है। एग्जाम्पल क्या है इसका, जैसे कि मान लीजिए कोई कंपनी आई और वो सर्फ बना रही है, तो वही कीमत, वही जो कंपनी है वो क्या कर रही है कि पहले चरण में वो क्या कर रही है कि सर्फ एक्सल बना रही है पहले तरह के उपभोक्ताओं के लिए, चूंकि अमीर वर्ग है तो उसके लिए सर्फ एक्सल बना रही है, वो सबसे महंगी है ना एक तरीके से। और दूसरा सर्फ अगर बनाए तो वो दूसरे चरण में से घड़ी वगैरह है, निरमा है, तो ये सब बना रही हैं। उसके अलावा तीसरे जो इसके पास जिसको केवल क्वांटिटी चाहिए उसके लिए सोडा बना रही है जो सौ रुपया में पाँच किलो मिलता है। तो ये सारी चीज़ें उस तरीके से तीनों प्रकार के उपभोक्ताओं के लिए वो संतुष्ट करती है, क्योंकि उसका उसका जो मेन मोटिव वो है मतलब सबसे अधिक सेल करें जिससे उसका रेवेन्यू अधिक हो और प्रॉफिट अधिक हो। तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लें, फिर हम आगे देख रहे हैं इसको। लास्ट में आ, एक और है जो इसको हम यहीं पे देख लेते हैं, नंबर दस, ये है डिफरेंशियल प्राइसिंग। डिफरेंशियल प्राइसिंग ये क्या है? डिफरेंशियल प्राइसिंग मतलब जब फर्में हैं वो शॉर्ट रन में कुछ और और लॉन्ग रन में कुछ और प्राइस तय करती है। जो फर्में शॉर्ट रन में कुछ और और लॉन्ग रन में कुछ और प्राइस तय करती है, इसीलिए डिफरेंशियल प्राइसिंग बोलते हैं। इसका मतलब है कि फर्में क्या कर रही हैं, डिफरेंट तरीके के प्राइस तय कर रही हैं, that is called differential pricing. ठीक है, अब देखें, अब इसका तो दस हो गया, अब हम देखते हैं नंबर सी, जिसको हम बोलते हैं price based upon economic consideration. तो इस कंसिडरेशन में अगर आप देखें तो ये दो तरीके के प्राइस हैं केवल, एक है एडमिनिस्टर्ड प्राइस और दूसरा है एडमिनिस्ट्रेड प्राइसिंग और दूसरा है डुअल प्राइसिंग। एडमिनिस्ट्रेड प्राइसिंग में चाहे इसमें कीमत तय करती है गवर्नमेंट, एक विशेष प्रकार के उपभोक्ताओं के लिए यहाँ पे गवर्नमेंट कीमत तय करती है, ताकि जैसे मान लीजिए राशन की दुकान है तो एक विभिन्न प्रकार, एक विशेष प्रकार के उपभोक्ता के लिए उन्होंने तय किया है, ठीक है। जो इसेंशियल प्रोडक्ट को ये क्या करती है, इसेंशियल प्रोडक्ट के लिए कीमत तय करती है, उसकी सुविधा, चूँकि इसका जो सरकार का उद्देश्य होता है वो कल्याण में वृद्धि होता है, तो एक विशेष प्रकार के उपभोक्ता के लिए ये कीमत तय किया जाता है बाई गवर्नमेंट, तो इसीलिए इसको हम एडमिनिस्ट्रेड प्राइसिंग कहते हैं, चाहे वो सेंट्रल की तरफ से हो या स्टेट की तरफ से हो। और दूसरा है डुअल प्राइसिंग। तो जो डुअल प्राइसिंग है इसमें जो सरकार कीमत तय करती है, जैसे मान लीजिए कि सरकार ने कीमत तय किया दो रुपया किलो गेहूँ और तीन रुपया किलो चावल राशन की दुकान में, लेकिन उसके साथ साथ जो प्राइवेट फर्में हैं उनको भी इन्होंने अधिकार दिया कि वो कीमत तय करें अपने अनुसार अनुसार और बेचे। तो ये क्या कीमत तय करेंगी, अगर मार्केट में अभी जाएँ खरीदने तो बीस बाईस रुपए किलो गेहूँ बिक रहा है, तो ये उस हिसाब से कीमत देंगी, और जो गवर्नमेंट वाला प्राइस है वो दो रुपया किलो है, और यहाँ पे जो इसका कीमत है बाजार में लेने जाएँगे तो बीस पच्चीस रुपया मिलेगा। तो इसमें दोनों जो पैरेलल चलते हैं दोनों कीमतें, that is called dual pricing. तो इसी प्रकार से नंबर सी है price based upon economic consideration. इस यहीं से हमारा जो कीमत रणनीति, जो प्राइसिंग स्ट्रेटजी का जो चैप्टर था वो ख़त्म हुआ, और I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। आप अगर आपको अच्छा लगे तो आप इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही। वंदे मातरम।